इस लेक्चर में Global Gateway Plan के बारे में डिस्कस करेंगे। रिसेंटली ये न्यूज में है और अभी यूरोपियन कमीशन है जो, यूरोपियन कमीशन यूरोप के जो ये भाई साहब ये कंट्री है, 27 कंट्रीज है लगभग इसमें, यूरोपियन यूनियन के मेंबर हैं और इसका ये कमीशन है। इस कमीशन ने अनाउंस किया है, घोषणा की है कि Global Gateway Plan बनाया जाएगा 2027 तक। इसमें लगभग यूरो 300 बिलियन खर्च किए जाएँगे। यूरो उनकी करेंसी है यूरोपियन यूनियन की, तो 300 बिलियन यूरो खर्च किए जाएँगे इसके लिए। पब्लिक और प्राइवेट इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्टमेंट लाई जाएगी पूरे वर्ल्ड में। यानी कि देखो, जैसे चाइना का यहाँ पे मेंशन तो नहीं किया यूरोपियन यूनियन ने कि चाइना के ये रेस्पॉन्स में चलाया है, लेकिन चाइना का जैसे Belt and Road Initiative है, ये चाइना का Belt and Road Strategy Initiative, इसी के रेस्पॉन्स में एक तरह से ये प्लान चलाया है। लेकिन चाइना का कहीं पे भी जिक्र नहीं किया है कि इसके रेस्पॉन्स ने यूरोपियन कमीशन ने ये अनाउंस किया है। तो ये है क्या और ये चाइना का Belt and Road Initiative strategy है क्या, इसको हम लास्ट में समझेंगे। पहले इस Global Gateway Plan को समझते हैं। इसमें देखो डेवलपमेंटल डायमेंशन है। ग्लोबली एक टीम यूरोप अप्रोच होगी जिसमें बहुत सारी कंट्री पार्टिसिपेट करेंगी, पार्टनर होंगी और इसमें सस्टेनेबल और हाई क्वालिटी का डिजिटल क्लाइमेट और एनर्जी ट्रांसपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया जाएगा। कहीं पे रोड, कहीं पे बिल्डिंग, कहीं पे रेलवेज, कहीं पे पोर्ट, ये सब डेवलप किए जाएँगे। कहीं पे डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जाएगा। इसमें जो हेल्थ एजुकेशन रिसर्च सिस्टम पूरे वर्ल्ड में प्रमोट किया जाएगा। एजुकेशन के लिए स्कूल कॉलेजेस पे ध्यान दिया जाएगा, हेल्थ पे। तो ये पूरा फंडिंग कहाँ से आएगी? इसकी फंडिंग आएगी European Fund for Sustainable Development Plus है जो यूरोपियन यूनियन का ये फंड है, यहां से पैसा आएगा इसमें। और देखो 40 बिलियन यूरोज इसमें अवेलेबल होंगे गारंटी कैपेसिटी की तौर से और 80, 18 बिलियन यूरो एक्सटर्नल असिस्टेंस से लिया जा सकता है। मान लो कोई प्राइवेट सेक्टर फंडिंग करना चाहे तो इसमें फंडिंग वहां से आ सकती है, कोई हेल्प करना चाहे। इसमें फेयर और फेवरेबल टर्म में किया जाएगा ये, यानी कि जो डेट स्ट्रेस है, डेट का मतलब कर्ज है किसी कंट्री पे, उस रिस्क को कम करने के लिए, यानी कि देखो कंट्रीज कर्ज लेती हैं, आईएमएफ या वर्ल्ड बैंक से कर्ज लेती हैं किसी कंट्री से, चाइना जैसे देता है भाई साहब डेट कर्ज देता है, तो कंट्री कर्ज लेती हैं और फिर रोड वगैरह बिल्डिंग या अपना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करती हैं। तो ये कर्ज जो लेती हैं इसको रिस्क को रिड्यूस किया जाएगा इस प्लान के जरिए। इसमें जो बी थ्री डब्ल्यू प्रोजेक्ट है इसको प्रमोट किया जाएगा। बी थ्री का मतलब है बी क्यूब, यानी कि एक बी से build back better world initiative है जो, इसका ही एक तरह से टारगेट है ये। इसको इसमें क्या है, बी थ्री डब्ल्यू में इंटरनेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर जो इन्वेस्टमेंट है इसको प्रमोट किया जाता है। और ये जो इनिशिएटिव है बी थ्री डब्ल्यू इनिशिएटिव, ये जी सेवन कंट्रीज ने अनाउंस किया था जून 2021 में, इनकी मीटिंग हुई थी जी सेवन कंट्रीज की। इसमें सात मेंबर हैं जी सेवन में, सात मेंबर। तो इन्होंने अनाउंस किया था ये बी थ्री डब्ल्यू इनिशिएटिव, इसी को प्रमोट किया जाएगा ग्लोबल गेटवे प्लान में, यानी कि पूरे वर्ल्ड वाइड इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया जाएगा मेनली इसमें। तो ये चाइना का जो बेल्ट, ये Belt and Road Initiative है, ये क्या है, ये किस काम आएगा? देखो ये जो इनिशिएटिव है ये 2013 में चाइना ने लॉन्च किया था और इसका मेन टारगेट क्या था? क्रॉस बॉर्डर ट्रांसपोर्टेशन, यानी कि चाइना से लेके, जो चाइना है वहां से लेके पूरे वर्ल्ड वाइड इसका माल जा सके, ट्रेड कर सके, इसलिए इसने ये प्लान लेके आया। गुड्स, एनर्जी डिमांड ये बढ़ सके। चाइना अपना लैंड, सी और इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहा है लैंड या सी के जरिए, पाइपलाइन बनाना, रोड, रेलवे सी के जरिए कनेक्ट कर रहा है, पूरे एशिया, यूरोप और अफ्रीका से कनेक्टिविटी बना रहा है इसमें। ये देखो ये है भाई साहब चाइना की कनेक्टिविटी, कहीं पे रेल, कहीं पे रोड, कहीं पे ये समुद्र के जरिए कनेक्टिविटी, ये पूरे वर्ल्ड वाइड, ये एशिया, अफ्रीका, ये यूरोप, ऑस्ट्रेलिया सब ये कनेक्ट करना चाहता है ये चाइना। इसमें ओवरऑल इन्वेस्टमेंट की जा रही है 750 बिलियन तक डॉलर, डॉलर की बात है, यूएस डॉलर की बात हो रही है यहाँ पे। 2013 से 2020 में 750 बिलियन डॉलर खर्च कर चुका है ये चाइना। और इसमें चाइना का कहना यह है कि जो भी पार्टनर कंट्रीज हैं, मतलब चाइना का जो ये Belt and Road Initiative जिसने माना है, अडॉप्ट किया है, जो पार्टनर बना है चाइना का, उनकी, उन कंट्रीज की सॉवरेंटी को ध्यान देगा चाइना, बचाएगा। सॉवरेंटी मतलब प्रभुसत्ता, यानी कि कोई भी कंट्री इंटरफेयर ना करे किसी कंट्री के मामले में, तो उनकी सॉवरेंटी को रेस्पेक्ट करेगा और उन्हें लोन देगा, कर्ज देगा, ताकि वो अपने देश में इंफ्रास्ट्रक्चर बना सकें। लेकिन जो कुछ क्रिटिक्स हैं, जो बुराइयां करते हैं भाई साहब, कुछ एक्सपर्ट हैं जो इसका क्रिटिसिज्म करते हैं, आलोचना करते हैं, वो कहते हैं देखो चाइना क्या है, ह्यूमन लेबर और इन्वायरमेंट जो राइट है, मानव अधिकार है, पर्यावरण के राइट अधिकार हैं, उनका ये उल्लंघन करता है, वायलेशन करता है। जो क्रिटिसिज्म करते हैं इसके, वो कहते हैं कि जो वेस्टर्न वर्ल्ड है वो कुछ क्रिटिसिज्म करता है, बुराई करता है। वेस्टर्न वर्ल्ड का मतलब ये यूरोपियन कंट्रीज, अमेरिका वगैरह, ये करते हैं इसकी बुराई। कहते हैं ये चाइना की डेट ट्रैप पॉलिसी है। डेट ट्रैप का मतलब कर्ज में फंसाने की पॉलिसी है। पहले चाइना क्या करता है, बहुत ज़्यादा लोन देता है किसी कंट्री को और फिर वो लोन चुका नहीं पाता है तो उसे फिर और लोन देता है, कहता है कि आप डेवलपमेंट करो, लोन लो, और एक्सट्रीम सिचुएशन रख देता है। इसकी वजह से उनसे देखो उनकी ज़मीन फिर ले लेता लीज पे। जैसे श्रीलंका का एग्जांपल लो, श्रीलंका से भाई साहब 99 और बहुत सारे सालों के लिए लीज पे ले लिया उनका पोर्ट, कोलंबो पोर्ट, क्योंकि चाइना से लिया था श्रीलंका ने लोन, तो ये चुका नहीं पाया। उसने कहा कि हमें अपना पोर्ट यूज करने दो, इतने सालों तक आपका लोन माफ कर देंगे। तो ऐसे ये कंट्रीज को यूज करता है। डेट ट्रैप पॉलिसी है ये, लोन देता है, चुका नहीं पाते, फिर और लोन देता है, फिर वो चुका नहीं पाते तो उनकी ज़मीन लीज पे ले लेता है बिना पैसे दिए। ये जो पुअर कंट्री है इनको ऐसे इन्फ्लुएंस करता है, ये प्रभावित करता है। जो इमर्जिंग इकोनॉमी है उनको उकसाता है कि ज़्यादा से ज़्यादा वो कर्ज लें चाइना से, और टेंडर जब देता है तो वो करप्शन करता है फिर चाइना। एक तरह से न्यू कॉलोनिज्म की पॉलिसी है चाइना की। कॉलोनिज्म का मतलब है कॉलोनी बनाना अपनी, जैसे ब्रिटेन ने इंडिया को कॉलोनी बनाया था, गुलाम बनाया था, तो इस तरह से एक न्यू कॉलोनिज्म निकल के आया है चाइना का।
इसको न्यू कॉलोनिज्म या मार्शल प्लान बोल रहे हैं ट्वेंटी फ़र्स्ट सेंचुरी का, क्योंकि इसमें ड्यूचन ड्यूअल नेचर ऑफ़ प्रोडक्ट है, दो नेचर है। कैसे? देखो इसमें देखो, जैसे चाइना का एक सीपैक है, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, एक Colombo port city project Sri Lanka की, जिसने लीज पे लिया चाइना ने श्रीलंका से। तो इनके ज़रिए ये क्या है, कॉमर्शियल नेचर के भी है ये, और क्या है, स्ट्रेटजिक इंप्लीकेशन भी है। जैसे चाइना क्या है, यहाँ पे इंडिया से नज़र रखना चाहता है, यहाँ पे कोलंबो के पोर्ट पे जब चाइना की प्रेजेंस रहेगी, और इधर से ये सी पैक निकाल रहा है चाइना के जिनजियांग रीजन से, यहाँ ग्वादर पोर्ट तक जाएगा पाकिस्तान के, तो ये इन्फ्लुएंस करना चाहता है स्ट्रेटजिकली भी, यानी कि डिफेंस के रूप से भी और कॉमर्शियल भी, भी ट्रेड भी करना चाहता है। तो दोनों नेचर को ये फोकस करना चाहता है चाइना इसके जरिए। इंडिया का स्टैंड क्या है सीपैक के? देखो इंडिया ने जो Belt and Road Initiative है चाइना का, इसको ज्वाइन नहीं किया क्योंकि सीपैक के वजह से, क्योंकि चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर है वो पीओके से होकर गुजरता है। पीओके देखो ये पाकिस्तानी ऑक्यूपाइड कश्मीर, ये अपना हिंदुस्तान है, इधर ये चाइना चाइना यहाँ से निकाल रहा है क्योंकि ये पाकिस्तान के कब्जे में पीओके, तो यहाँ से ये जा रहा कॉरिडोर होके, ये काशगर रीजन है जो चाइना का, यहाँ से होके ये ग्वादर पोर्ट है, बंदरगाह ये पोर्ट पाकिस्तान का, तो यहाँ पे अपनी ये डेवलपमेंट कर रहा है रोड रेलवे वगैरह, तो ये निकलता है पीओके से, यानी कि इंडिया की सॉवरेंटी को खतरा है, सॉवरेंटी का उल्लंघन करता है, तो इसलिए सॉवरेंटी का उल्लंघन है, इसलिए इंडिया ने ज्वाइन नहीं किया BRI को, क्योंकि ये चाइना की एग्रीवनेस को काउंटर करने के लिए इंडिया ने कई स्टेप भी लिए, जैसे act east act east policy का शुभारंभ करना, जो लुक ईस्ट पॉलिसी थी उसको एक्ट ईस्ट पॉलिसी में बदल दिया, जो इंडिया के अपने ये देश, ये अपने देश में जो ये स्टेट्स हैं नॉर्थ ईस्ट वाले, इनको डेवलप करने के लिए ईस्टर्न कंट्री है जो, इनसे कुछ सहायता लेके इस एरिया को डेवलप करना, यही है act east policy. Sagar vision launch किया, Asia Africa growth corridor launch किया और free open Indo Pacific initiative ये लॉन्च किया इंडिया ने। इंडिया की मतलब ये पॉलिसी है चाइना की अग्रेसिवनेस को काउंटर करने के लिए, रोकने के लिए, जो BRI के जरिए चाइना अपना इन्फ्लुएंस बढ़ाना चाहता है पूरे वर्ल्ड वाइड और इंडिया पे सीपैक के जरिए। तो यही था इस लेक्चर में।